Bollywood industry में यूं तो ऐसे कई खानदानी फैमिली हैं जो खुद को दूसरे से ज़्यादा बेहतर समझने लगते हैं, जिनमें Salman Khan की फैमिली भी शामिल है। जी हाँ, आप तो जानते ही होंगे कि ये लोग हमेशा से ही खुद को दूसरों से ज़्यादा बेहतर समझते आ रहे हैं। हालांकि कुछ मामलों में ये दूसरों से बेहतर हैं भी, लेकिन इनका ये मतलब नहीं कि industry में इनसे बेहतर और कोई है ही नहीं। वहीं सिर्फ इतना ही नहीं, अपने चालाक बुद्धि से कई बार लोगों के बीच भी लड़ाइयां करवा देते हैं। तो चलिए आपको बता देते हैं कि कैसे Salman Khan और Salim Khan के स्मार्ट दिमाग पर भरोसा कर Jackie Shroff बॉक्स ऑफिस पर Mithun Chakraborty से भिड़ गए और Mithun Chakraborty ने Jackie Shroff को पूरी तरह से धो डाला। दरअसल उन दिनों के मशहूर फिल्म डायरेक्टर शशिलाल नायर साल 1988 में Jackie Shroff को लेकर फिल्म बनाई थी और उस फिल्म के राइटर थे Salim Khan. वहीं Salman Khan इस फिल्म के असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर जुड़े हुए थे। बता दें कि उस वक्त Salim Khan industry में काफी सुर्खियों में रहते थे, क्योंकि उस टाइम उनकी फिल्म नाम बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। साथ ही Salman Khan भी फिल्म industry से जुड़े हुए थे, इसलिए वह दोनों ही industry में काफी सुर्खियां बटोर रहे थे। वहीं इस बार भी Salim Khan के द्वारा लिखी गई फिल्म फलक और इस फिल्म के हीरो Jackie Shroff को लेकर काफी उम्मीदें लगाए हुए थे। सभी को यही लगता था कि फिल्म फलक बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट होगी, लेकिन उन दिनों अभिनेता Mithun Chakraborty की फिल्म प्यार का मंदिर भी रिलीज होने वाली थी और वो भी एक ही तारीख को। वहीं उस वक्त Mithun Chakraborty का करियर थोड़ा लड़खड़ा रहा था, इसलिए लोगों ने Jackie Shroff को सलाह दिया कि वह अपनी फिल्म फलक को Mithun Chakraborty की फिल्म के साथ रिलीज ना करें, क्योंकि जहां Mithun Chakraborty अपने करियर को लेकर ज्यादा चिंतित रहते थे, वहीं Jackie Shroff अपने करियर में काफी पॉपुलर हो चुके थे। इसलिए फलक से जुड़े लोग भी काफी ओवर कॉन्फिडेंस हो गए थे और उन्हें लगता था कि उनकी फिल्म फलक ही सुपरहिट होगी। इसलिए ही राइटर Salim Khan ने निर्देशक शशि लाल को भरोसा दिलाया कि Mithun Chakraborty की फिल्म प्यार का मंदिर फलक फिल्म के आगे टिक नहीं पाएगी, तो इसलिए बेहतर होगा कि फलक को रिलीज करने में ज्यादा टाइम न लगाए। वहीं Salim Khan की बातों में आकर डायरेक्टर शशि लाल ने प्यार का मंदिर रिलीज होने के एक हफ्ते बाद ही फिल्म फलक को रिलीज कर दिया और उसके बाद जो हुआ वो शायद ही किसी ने उम्मीद भी की होगी। बता दें कि Jackie Shroff की फिल्म फलक इतनी बुरी तरह फ्लॉप हो गई कि Mithun Chakraborty की फिल्म के आगे बिल्कुल भी टिक नहीं पाए और ये फिल्म उस साल की सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्म साबित हो गई थी, जबकि Mithun Chakraborty की फिल्म प्यार का मंदिर बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। Salim Khan की बातों में आकर डायरेक्टर शशि लाल ने Mithun Chakraborty को तो हल्के में लिया, पर मिथुन की फिल्म ने सभी को हिला के रख दिया और Jackie Shroff का स्टारडम भी डायरेक्टर शशि लाल की फिल्म को नहीं बचा पाए। वेल, Mithun Chakraborty और Jackie Shroff की फिल्मों में से आपको किसकी ज्यादा अच्छी लगती है फिल्में? आप हमें उनका नाम कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही Bollywood industry से जुड़ी ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।